Hello everyone, welcome back to Shah Knowledge Bank YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank के यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आपके फरवरी मंथ की best 100 plus MCQs of current affairs. ठीक है भाई, फेब मंथ के आपके जो Current Affairs रहने वाले हैं उसके हम लोग बेस्ट 100 प्लस MCQs आपकी compilation इस वीडियो में देखेंगे। नेशनल और इंटरनेशनल कंप्लीट कवरेज आपकी रहने वाली है इस वीडियो सेशन में। आपके हर एक एग्जाम में Current Affairs पूछी जाती है, तो हर एक एग्जाम से रिलेटेड स्पेसिफिक Current Affairs उठा के इंपॉर्टेंट वाले जो फेब मंथ के MCQs थे वो मैंने आपके लिए इस वीडियो में कंपाइल कर दी है। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। इसकी पीडीएफ आपको हमारे Telegram चैनल पे मिल जाएगी। Telegram चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप ज्वाइन करके पीपीटी डाउनलोड करके रख लीजिएगा। जब भी एग्जाम आए उससे पहले रिवाइज कर लीजिएगा। क्लियर है भाई? तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। देखिए क्वेश्चन फर्स्ट क्या पूछा गया आपसे, Recently who among the following have been awarded the Colonel C K Naidu life time achievement award at BCCI awards 2024 की सेरेमनी जो हुई थी नमन अवार्ड्स, नमन अवार्ड्स जो हैदराबाद में हुए थे बीसीसीआई अवार्ड्स के, उनमें colonel C K Naidu life time achievement award किसको दिया गया, ये आपसे पूछा गया है भाई। अनिल कुंबले और राहुल द्रविड़ को, सुनील गावस्कर, कपिल देव को, फारूक इंजीनियर एंड रवि शास्त्री जी, बिशन सिंह बेदी एंड एकनाथ सोलकर जी। तो यस, ये आपका मिला है, ऑप्शन सी है आपका correct answer, that is Farokh Engineer and Ravi Shastri ji, इनको मिला है ये अवार्ड आपका। क्लियर। बीसीसीआई 2024 के अवार्ड्स और उनकी कुछ लिस्ट है विनर्स की, आपको मैं बता देता हूं। Colonel C K Naidu life time achievement award men's की अगर बात करूं, फारूक इंजीनियर और रवि शास्त्री जी को मिला है। Polly Umrigar award best international cricketer man की कैटेगरी में मोहम्मद शमी को मिला था उन्नीस बीस के लिए। रविचंद्रन अश्विन को मिला है बीस इक्कीस, जसप्रीत बुमराह इक्कीस बाईस, शुभमन गिल को मिला है बाईस तेईस के लिए। तो ये आपको कैटेगरीज प्लस साल याद रखना है, ठीक है। बेस्ट इंटरनेशनल क्रिकेटर वुमेन की कैटेगरी में दीप्ति शर्मा को मिला है उन्नीस बीस एंड बाईस तेईस के लिए। स्मृति मंधाना को मिला है बीस इक्कीस एंड इक्कीस बाईस के लिए। ये भी आपको याद रखना है, men's and women's category both. Clear. Next मैं आपसे अगर बात करूं best international debut okay men, तो मयंक अग्रवाल को मिला है उन्नीस बीस, अक्षर पटेल को बीस इक्कीस, श्रेयस अय्यर को इक्कीस बाईस, यशस्वी जायसवाल को मिला है बाईस तेईस। आपको यशस्वी जायसवाल का तो पता ही होगा, अभी काफी न्यूज में थी, ठीक है। नेक्स्ट अवार्ड की बात करूं मैं आपको, तो highest wicket taker in ODIs women में मिला है पूनम यादव को उन्नीस बीस के लिए।
झूलन गोस्वामी बीस इक्कीस, राजेश्वरी गायकवाड़ इक्कीस बाईस एंड देविका वैद्या बाईस तेईस। ये सभी चीजें मैं आपको पीपीटी में प्रोवाइड कर दूँगा, वहाँ से डाउनलोड करके रिवीजन करते रहिएगा। क्लियर है? Best umpire in domestic cricket, domestic cricket में बेस्ट एम्पायर मिला है ए पद्मनाभन को उन्नीस बीस के लिए, वृंदा राठी बीस इक्कीस के लिए, जया रमन मदन गोपाल इक्कीस बाईस के लिए, रोहन पंडित बाईस तेईस के लिए। Clear? Best performance in BCCI domestic tournaments Mumbai को मिला है उन्नीस बीस के लिए, मध्य प्रदेश को मिला है इक्कीस बाईस के लिए, सौराष्ट्र को मिला है आपका बाईस तेईस के लिए। क्लियर है? तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स थे जो बीसीआई, बीसीसीआई के द्वारा दिए जाते हैं, तो आपको ये याद रखने हैं। ठीक है भाई, चलो नेक्स्ट आपसे पूछा गया according to the recently released brand finance 2024 global 500 report which of the following India strongest brand. ठीक है, ग्लोबल 500 कंपनीज का अभी अभी एक रिपोर्ट रिलीज करी गई है, उसमें इंडिया की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड कौन सा है ये पूछा गया है। Jio, life insurance corporation of India, state bank of India या फिर टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज टीसीएस। तो ये आपका जियो उभर के आया है इंडिया का स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड। ठीक है, जियो, ये आपने याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। नेक्स्ट पूछा गया आपसे recently which of the following companies have won the tender to develop international film city near Noida Uttar Pradesh. ठीक है, ये कौन सी कंपनी ने अभी टेंडर जीता है जो डेवलप करेंगे इंटरनेशनल फिल्म सिटी को कहां पे, नोएडा उत्तर प्रदेश में। यस, बेव्यू प्रोजेक्ट्स को या फोर लाइन फिल्म्स को, सुपरसोनिक टेक्नो बिल्ड को या फिर टी सीरीज, कौन सी कंपनी ये जीता है ये टेंडर? तो ये है आपका भाई बेव्यू प्रोजेक्ट्स। ठीक है, बेव्यू प्रोजेक्ट्स ने अभी हाल ही में टेंडर जीता है, जो अभी क्या बनाएँगे आपके नोएडा उत्तर प्रदेश में इंटरनेशनल फिल्म सिटी बनाएँगे। क्लियर? चलो नेक्स्ट सवाल आपसे पूछा गया है I N S Nirupak okay has been decommissioned, it was built by which of the following companies. ठीक है, आईएनएस इंडियन नेवल शिप जो थी निरूपक, अभी अभी हाल ही में उसको डीकमीशन कर दिया गया है, वो किसके द्वारा बनाई गई थी? गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा, कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा, garden reach ship builders and engineers limited के द्वारा, Mazagon dock ship builders limited के द्वारा। यस, किसके द्वारा बनाई गई थी आपकी निरूपक जो आईएनएस शिप थी? तो वो थी आपकी garden reach ship builders and engineer limited Kolkata, G R S E. Clear, याद रहेगा। चलिए आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपसे पूछा गया है <clears throat> recently a two year old child Carter Dallas has become the youngest person to reach Mount Everest. ठीक है, दो साल का बच्चा था कार्टर डेलास, वो अभी यंगेस्ट पर्सन बना है जो माउंट एवरेस्ट पे पहुँचा है बेस कैंप में। He is from which of the following country? तो वो कौन सी कंट्री से हैं? जर्मनी, स्कॉटलैंड, फ्रांस या फिर चेक रिपब्लिक, कौन से देश के हैं? तो यस इट्स स्कॉटलैंड, तो वो स्कॉटलैंड के हैं ये आपके कार्टर डेलास। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है? एडीएनओसी गैस, ठीक है, UAE has signed a 10 year agreement with which of the following Indian companies? ये एक कंपनी है एडीएनओसी गैस यूएई की, इन्होंने 10 साल का एग्रीमेंट साइन किस इंडियन कंपनी के साथ करा है कि वो सप्लाई करेंगे 0.5 million metric tons per annum MMTPA of liquid natural gas, ठीक है, नेचुरल एलएनजी ये सप्लाई करेंगे आ, इंडिया में। तो कौन सी कंपनी के साथ इन्होंने 10 साल के लिए एग्रीमेंट करा है? इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन, ठीक है जी, गेल के साथ, oil and natural gas corporation के साथ, या फिर रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड के साथ। यस, तो ये आपका साइन किया गया है गेल के साथ, गेल इंडिया लिमिटेड। क्लियर, याद रखना है आपने ये। चलिए आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, recently government of India has appointed the members of the 16th Finance Commission. Okay, who amongst the following is chairman of the 16th Finance Commission? 16th Finance Commission के चेयरमैन कौन है? Narayan Jha, Annie George Mathew, doctor Niranjan Radha Radhakshya या अरविंद पिनागरिया। तो yes, it's option D, that is doctor Arvind Panagariya ji को अभी अभी सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन घोषित किए गए हैं भाई। क्लियर, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। Union minister Nitin Gadkari ji has laid down foundation stone for 15 national highway projects costing eight हजार, आठ हजार अठतीस crore with total length of 499 kilometres. Which of the following cities is in Madhya Pradesh? ठीक है, अभी नितिन गडकरी जी ने 15 नेशनल हाईवेज प्रोजेक्ट की ले डाउन करा है फाउंडेशन, कौन से शहर में? मध्य प्रदेश के, उज्जैन, इंदौर, भोपाल या फिर ग्वालियर। यस, तो ये कहाँ पे किया गया है भाई? आपके भोपाल में। ठीक है, भोपाल में। तो ये आपको याद रखना है। अभी अभी आ, हमारे यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी जी ने इनोग्रेट करा है क्या भाई साहब, फाउंडेशन स्टोन नौ नेशनल हाईवेज प्रोजेक्ट के लिए, जो कॉस्ट रहेगा दो हजार तीन सौ, दो हजार तीन सौ सिक्सटी सेवन करोड़। टोटल लेंथ उसकी रहेगी 225 किलोमीटर्स। कहाँ पे? जबलपुर में, एमपी में, मध्य प्रदेश में। ये भी आपको याद रखना है रिगार्डिंग दिस वन। ओके, चलिए जी अगला सवाल आपकी आ, से क्या पूछा गया? Ministry of textiles has announced to organise one Bharat Sari walkathon. Okay, one Bharat Sari walkathon in which of the following cities of Rajasthan? Yes, अभी अभी मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल ने अनाउंस करा है कि ऑर्गेनाइज करेंगे one Bharat sari walkathon in which of the following, कौन सी सिटी में राजस्थान की? उदयपुर, कोटा, जयपुर या फिर जैसलमेर। यस, तो ये कहां पे था? कोटा में करवाया जाने की अभी अभी घोषणा की थी मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल ने। क्लियर, याद रखना है आपने। चलिए नेक्स्ट आ जाओ। Who amongst the following is the author of new book एक समंदर मेरे अंदर? ये एक हिंदी बुक है, एक समंदर मेरे अंदर। इसके लेखक कौन है ये आपसे पूछा है। अजीत डोभाल जी, अजय भट्ट जी, जनरल अनिल चौहान जी या फिर संजीव कुमार जोशी जी। यस, एक समंदर मेरे अंदर, तो ये डॉक्टर संजीव कुमार जोशी जी हैं इसके लेखक। ठीक है भाई, चलिए आ जाओ नेक्स्ट सवाल पे। Recently ministry of culture informed that the Maratha military landscape of India, clear, याद रखना, अच्छे से सुन लेना, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। Maratha military landscape of India will India's nomination for recognition of UNESCO world heritage list, ठीक है, नॉमिनेट किया जाएगा फॉर द ईयर चौबीस पच्चीस। Total how many forts have been included in it? तो मराठा मिलिट्री लैंडस्केप के अंडर कितने फोर्ट्स आते हैं जो अभी हमने नॉमिनेट किया है इंडिया की तरफ से as the recognition as a UNESCO world heritage site की लिस्ट में चौबीस पच्चीस के लिए। तो उसमें कितने फोर्ट्स आते हैं भाई आपके? बारह। क्लियर, याद रखना है आपने। तो ऑप्शन डी हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। ट्वेल्व आपके आते हैं। ये कौन कौन से हैं, आ जाओ एक बार बात करते हैं। ठीक है, कितने हैं भाई आपके Maratha military landscape of India में? महाराष्ट्र में हैं आपके ग्यारह। क्लियर, महाराष्ट्र में कितने हैं आपके? ग्यारह, और एक है आपका तमिलनाडु में। कौन कौन से आते हैं फोर्ट्स इसमें? Salhar fort, Shivneri fort, Lohagarh fort, Khanderi fort, Raigad fort, Rajgarh fort, Pratapgarh fort, Suvarna Durg fort, Panhala fort, Vijaydurg fort, Sindhudurg fort. ये फोर्ट्स ग्यारह जो हैं ये आपके आते हैं महाराष्ट्र में, और एक फोर्ट जो है वो आपका आता है जिंजी फोर्ट आपका आता है तमिलनाडु में। ये आपके बारह फोर्ट्स आते हैं। ठीक है, ये आपने याद रखना है। ठीक है भाई, अब इसमें जो फोर्ट्स हैं, फोर्ट्स के टाइप्स भी कुछ होंगे। ठीक है, ये जो सारे मैंने बताए आठ ऐसे हैं जो प्रोटेक्टेड हैं आपके एएसआई के under. ASI that is archaeological survey of India. ठीक है, वो आठ कौन कौन से हैं? शिवनेरी फोर्ट है, लोहगढ़ फोर्ट है, रायगढ़ फोर्ट है, सुवर्ण दुर्ग फोर्ट है, पन्हाला फोर्ट है, विजय दुर्ग है, सिंधु दुर्ग है एंड जिंजी फोर्ट है। ये आठ आपके किसमें एएसआई के अंडर आपके क्या हैं, प्रोटेक्टेड एरिया में आते हैं। और वहीं पे अगर देखा जाए Salhar fort, Rajgarh fort, Khanderi fort and Pratapgarh fort जो हैं ये प्रोटेक्टेड हैं किसके under? Directorate of archaeological and museums government of Maharashtra के अंडर। क्लियर, ये आपने याद रखना है।
एएसआई के अंडर हैं कितने, 8 फोर्ट्स, बाकी के जो बचे हैं वो आपके गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र के अंडर प्रोटेक्टेड किए गए हैं। ठीक है, अगर आपको टाइप्स ऑफ फोर्ट्स में आपसे पूछूं कौन कौन से हैं, एक आपके पास हिल फोर्ट्स हैं। हिल फोर्ट कौन कौन से हैं, सलहार फोर्ट है, शिवनेरी फोर्ट है, लोहगढ़ है, रायगढ़, राजगढ़ एंड जिंजी फोर्ट, ये आपके हैं hill forts. Hill forest fort आपका प्रतापगढ़ आ जाता है, हिल प्लेटू फोर्ट आपके पास पन्हाला आ जाता है, कोस्टल फोर्ट आपके पास विजयदुर्ग आ जाता है, आइलैंड फोर्ट्स कांधेरी फोर्ट है, अ, सुवर्ण दुर्ग, अ, फोर्ट है और सिंधु दुर्ग फोर्ट है, ये आपके आइलैंड फोर्ट्स आते हैं। इंपॉर्टेंट है ये, इसलिए आपको ये डिटेल में मैंने बता दिया। क्लियर, चलिए आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे भाई। अगला सवाल आपसे पूछा गया है, इनमें से कौन अपॉइंट किए गए हैं as a chairman of telecom regulatory authority of India, that is TRAI. Okay, TRAI के अभी अभी कौन अपॉइंट किए गए हैं चेयरमैन? मीनाक्षी गुप्ता, अनिल कुमार लाहोटी, पीडी वाघेला या हिमांक शर्मा। यस, बताइए कौन है अभी अभी, अ, ट्राई के चेयरमैन ने किया गया है घोषित? Anil Kumar Lahoti is the correct answer. Okay, चलिए, Recently, which of the following companies has implemented wireless brain chip telepathy? Okay, wireless brain chip जो टेलीपैथी है ह्यूमन के, अ, अ, in the human first time, ये पहली बार किस कंपनी ने इंप्लीमेंट किया है वायरलेस ब्रेन चिप टेलीपैथी जो है इंसानों में जो होती है वो किसने अभी अभी, अ, इंप्लीमेंट करा है? यस, इम्प्लांट करी है, ये इम्प्लांट करी है हमने, इम्प्लांट की है। यस बताओ भाई, अ, सिंक्रोन ने, न्यूरोलिंक ने, ब्रेन को ने या फिर कर्नेल ने? यस, किसने की थी ये? तो ये है आपका न्यूरोलिंक। ओके, न्यूरोलिंक इस कंपनी ने अभी अभी इम्प्लांट कराया आपका wireless brain chip telepathy. Okay, चलिए, According to the recent changes, the customers will be able to transfer up to how much amount between bank accounts using the immediate payment service, that is IMPS, using only recipient's mobile number and the name of their bank. Yes, अभी अभी हाल ही में, अ, ये जो अपना IMPS system, अ, आया है, अपडेट होके चेंजेज आई हैं इसमें कुछ, तो अभी कस्टमर कितना पैसा ट्रांसफर कर सकता है रिसेप्टेंट का मोबाइल नंबर और उसका बैंक, अ, डिटेल डालने के बाद, तो वो है आपका 5 लाख रुपया बंदा, अ, इंस्टेंट ट्रांसफर कर सकते हैं। ठीक, कितना? 5 लाख। क्लियर। चलिए जी, नेक्स्ट आपसे पूछा गया है, अ, द ट्वेंटी, अ, ट्वेंटी सेवन, ठीक है, 2027 का जो world test championship final cricket का होगा वो कहाँ पे हेल्ड होगा? इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड या फिर साउथ अफ्रीका? 2027 का world test championship final cricket कहाँ पे होगा? तो ये आपका इंग्लैंड में देखने को मिलेगा, इंग्लैंड। ओके, चलिए, yes, one of the important one again, recently 5 more wetlands have been declared as Ramsar sites wetlands of international importance in India. Now there are total how many Ramsar sites? ठीक है भाई, पहले कितने थे आपके पास? 75, अब 5 और हो गए तो कितने हो गए? 80। क्लियर है? चलो, इस सवाल में आपसे क्या पूछा गया था भाई? क्या पूछा गया था आपसे कि भाई हमारे पास अभी हाल ही में पाँच वेटलैंड साइट्स ऐड किए गए हैं रामसर साइट्स में। तो पहले थे कितने थे? 75, अब हो गए हैं 80। तो वो पाँच कौन कौन से ऐड हुए ये मैं आपको बता देता हूँ। आपको इतना तो पता चल गया कि भाई कितने हो गए, अब 80 हो गए हैं टोटल, जिसमें आपके तीन ऐड हुए हैं कर्नाटका के, दो ऐड हुए हैं तमिलनाडु के, ठीक है। करावेटी बर्ड सेंचुरी तमिलनाडु की, मगाड़ी केरे कंजर्वेशन रिजर्व कर्नाटका की, लॉन्गवुड शोला रिजर्व फॉरेस्ट आपका तमिलनाडु का, अनकशमुद्र बर्ड बर्ड कंजर्वेशन रिजर्व कर्नाटका का, अग्नशिनी एस्चुरी ये भी कर्नाटका की, ठीक है। तीन कर्नाटका में है और दो आपकी तमिलनाडु में ऐड हुई हैं आपकी रामसर साइट्स। टोटल हैं आपकी 80, पहले 875 थे, अब पाँच और ऐड हुई हैं हाल ही में। क्लियर है? चलिए अब थोड़ा सा और देख लेते हैं। इंडिया का कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज हैं इंडिया रामसर कन्वेंशन पे जो साइन किया था हमने रामसर ईरान में, ठीक है, कब? 1971 में। इंडिया आपकी एक कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी है, मतलब हम सिग्नेटरी हैं। इंडिया ने रेटिफाई किया था इस कन्वेंशन को कब? एक फरवरी 1982 में। क्लियर। वर्ल्ड वेटलैंड डे कब सेलिब्रेट करते हैं हम अक्रॉस द ग्लोबल? तो ये आपका दो फरवरी 1971 को सेलिब्रेट करा जाता है आपका क्या? वर्ल्ड वेटलैंड्स डे। क्लियर, याद रखना है आपने। और थीम क्या थी वर्ल्ड वेटलैंड डे 2024 की? Wetlands and human wellbeing, wetlands and human wellbeing. इस साल union ministry of environment forest and climate change ने कोलेबोरेट करा था किसके साथ? गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश के साथ, जिन्होंने ऑर्गेनाइज किया क्या? National world wetlands day event कहां पे? सिरपुर लेक, कहां? इंदौर में, ठीक है, सिरपुर लेक इंदौर में। ये एक रामसर साइट है जो डिजाइन डिजिग्नेट की गई थी 2022 में, ठीक है। सिरपुर लेक ये भी एक रामसर साइट वेटलैंड है जो 2022 में ये हुई थी। क्लियर है? याद रखना है आपने, ये सारी डिटेल्स भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकती है भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। Which of the following institution has introduce silicon proven artificial intelligence AI chip Kairali AI chip? Kairali AI chip कौन सी इंस्टीट्यूशन ने इंट्रोड्यूस करी थी, इंट्रोड्यूस करी है? Indian Institute of Technology Madras, Raman Research Institute Bengaluru, Digital University Kerala, Physical Research Laboratory Ahmedabad. Yes, तो ये कहां पे है Kairali AI chip? Digital University Kerala, ठीक है, डिजिटल यूनिवर्सिटी केरला ने इसको अभी इंट्रोड्यूस करा है, ठीक है भाई। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपसे पूछा गया है कि भाई कौन से स्टेट्स है यूएसए की जो एग्जीक्यूट किया गया है एक बंदा यूज किया new method called nitrogen hypoxia, ठीक है। यूएसए में कौन सी स्टेट में एक बंदे को एग्जीक्यूट किया गया एक नए मेथड से जिसका नाम है हाइड्रो हाई, नाइट्रोजन हाइपोक्सिया।
यस, बताइए, हाइड्रोजन हाइपोक्सिया से अभी को, बंदे को एग्जीक्यूट किया गया यूएसए की कौन सी स्टेट में? अलाबामा में, अलास्का में, ओहियो में या जॉर्जिया में? तो it's Alabama. Okay, option A हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। ठीक है भाई, चलिए आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following district courts has allowed the Hindus to prayer to offer prayers in southern cellar of the Gyanvapi mosque which is known as Vyas का तहखाना? यस, इनमें से कौन से डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने अभी हिंदूज को अलाउ करा है, आप जो इनका सदर्न साइड है वहां पे ज्ञानवापी मॉस्क का, वहां पे जिसको व्यास का तहखाना भी बोलते थे, तो वहां पे अब ये प्रेयर कर सकते हैं। तो प्रयागराज डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने, वाराणसी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने, आगरा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने या फैजाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने? यस, तो ये किसने किया है? वाराणसी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने। ठीक है, ज्ञानवापी पूजा बिगन हो चुकी थी कहाँ पे? व्यास का तहखाना में। अभी किसने किया था ये? वाराणसी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने परमिशन दी थी। क्लियर है भाई? ठीक है, चलिए आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे भाई। अगला सवाल आपका क्या रहा? What is the rank of India in recently released corruption perception index CPI 2023 Transparency International? ठीक है, किसके द्वारा किया जाता है? Transparency international. तो इंडिया का रैंक क्या था ये आपसे पूछेगा, ninety third, eighty fifth, seventy six या वन थर्टी थर्ड। तो ये जो आपके इंडेक्स एंड रैंकिंग है, ठीक है, 2023 जैन से लेके और 2024 जनवरी तक, ठीक है, ये आपको वीडियो कल चैनल पे मिल जाएगी, सारे के सारे रैंकिंग एक ही वीडियो में आपको मिल जाएंगे, तो वो वीडियो भी जरूर से देख लीजिएगा। आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन इसका भी आने वाला है। तो इंडिया का क्या रैंक था आपका भाई करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में? तो नाइन्टी थर्ड, क्लियर, नाइन्टी थर्ड। अगर यहाँ पे मैं आपसे बात करूं करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में आपकी टॉप कौन थी? डेनमार्क एक पे, फिनलैंड दो पे, न्यूजीलैंड तीन पे, नॉर्वे चार पे, सिंगापुर पांच पे, स्वीडन छह पे, स्विट्जरलैंड छह पे, नीदरलैंड्स आठ पे, जर्मनी नौ पे, लग्जमबर्ग नौ पे, आयरलैंड दस पे। क्लियर, ये आपको याद रखना है। और इंडिया का रैंक था नाइन्टी थर्ड। क्लियर, चलो yes, next question. Recently Assam CM Himanta Biswas Biswa Sarma has released the first volume of Political History of Assam 1947 to 1971. It is edited by who amongst the following? ये किसने एडिट की है? रोमिला थापर जी ने, इरफान हबीब जी ने, विक्रम संपत जी या डॉक्टर राजन सैकिया जी? तो it's doctor Rajan Saikia. Okay, option D हो जाएगा आपका correct answer regarding this question. ठीक है, राजन सैकिया जी।
चलिए नेक्स्ट सवाल आपसे पूछा गया है भाई, recently national conference on strategic trade controls 2024 was held in which of the following cities? कौन सी सिटी में अभी आ, हाल ही में नेशनल कॉन्फ्रेंस जो स्ट्रेटेजिक ट्रेड कंट्रोल्स के ऊपर 2024 की हुई थी, कहाँ हुई थी? मुंबई, दिल्ली, हैदराबाद या फिर बेंगलुरु? तो ये आपकी न्यू दिल्ली में देखने को मिली थी, न्यू दिल्ली। क्लियर। चलिए अगला सवाल आपसे पूछा गया है भाई, according to recently presented interim union budget, ठीक है, इंटरम यूनियन बजट दो, दो हज़ार चौबीस पच्चीस का, what will be the fiscal deficit in चौबीस पच्चीस as a percentage of GDP? 3.4%, 5.8%, 5.1% या 6.2%? तो इट्स 5.1%। क्लियर, याद रखना फिस्कल डेफिसिट हमारा 24-25 का परसेंटेज ऑफ जीडीपी कितना रहेगा? 5.1% अकॉर्डिंग टू इंटरम बजट 2024-25। According to the recent interim union budget for the चौबीस, uh, twenty-four twenty-five, outstanding direct tax demands up to how much amount has been withdrawn for financial year 2010-11 to, uh, 2014-15? Yes, 5,000, 10,000, 20,000 या 25,000? Yes, it's 10,000। Clear, 10,000। चलिए अगला सवाल आपसे पूछा गया है, Which of the following ministries has received the highest allocation in the interim union budget 2024-25 among the following ministry? कौन सी मिनिस्ट्री को सबसे ज्यादा, आ, आपका मिला है एलोकेशन, बजट एलोकेशन हुआ है आपका? तो it's ministry of defence, option A हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। अगर आपने बजट वाला, अ, सेशन नहीं देखा है तो वो जाके आप लोग जरूर से चेकआउट कर लीजिएगा, उसमें मैंने आपको बजट के रिलेटेड सारी बेसिक टर्म्स लेमैन लैंग्वेज में समझाई हैं, वो भी आप, आ, इजीली जाके समझ सकते हैं। ठीक है, चलो आ जाओ भाई, यहाँ पे एक बार देख लो भाई, स्पेसिफिक मिनिस्ट्रीज की अगर बात करूँ, डिफेंस मिनिस्ट्री को 6.2 लाख करोड़ मिला है, ministry of, uh, road transport and highways को 2.78 करोड़ मिला है सेकंड नंबर पे, थर्ड पे आपकी है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज 2.55 करोड़, फोर्थ पे आपकी ministry of consumer affairs and food and public, uh, distribution 2.13 crore, uh, ministry of home affairs को 2.03 crore, ministry of rural development 1.77 crore, ministry of chemical and fertiliser 1.68 crore, ministry of communication 1.37 crore, ministry of agriculture आपका 1.27 करोड़। ये सभी चीजें भी आपको याद रखनी है। अगर यहाँ मैं आपसे बात करूँ, अ, मेजर स्कीम्स, स्कीम्स के लिए कितना एलोकेट किया गया है, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme, ये आपकी, अ, मनरेगा, क्लियर, इसमें तेईस चौबीस में बाई एनुअली बात करूं तो कितना था, साठ हजार करोड़। तो इसमें चौबीस पच्चीस में इसका एटी सिक्स थाउजेंड करोड़ सैंक्शन किया गया है under MNREGA scheme. Ayushman Bharat PMJ, इसमें तेईस चौबीस में आपका कितना बहत्तर सौ था, तो इस बार आपका बढ़ा के सेवेंटी फाइव हंड्रेड कर दिया गया है। क्लियर है, ये दो स्कीम्स इंपॉर्टेंट हैं, ये आपको याद रखनी है भाई। क्लियर है, बाकी बजट वाला सेशन देख लीजिएगा, आपको इजीली सब कुछ समझ आ जाएगा। चलो, Recently, Indian Coast Guard celebrated its 48th Raising Day on which of the following days? Indian Coast Guard का रेजिंग डे किस डे को सेलिब्रेट करा गया था? थर्टी फर्स्ट जनवरी, फर्स्ट फेब को, सेकेंड फेब को या थर्ड February 2024 को? ये आपका मनाया जाता है फर्स्ट फरवरी 2024 को हर साल। क्लियर, ये इनका फोर्टी एट्थ रेजिंग डे था Indian Coast Guard. Radha Raturi has been appointed as the first woman chief secretary of which of the following states? Radha Raturi ये पहली महिला चीफ सेक्रेटरी हैं कौन सी स्टेट की? उत्तराखंड, हरियाणा, उत्तर प्रदेश या फिर तेलंगाना? यस, तो ये आपकी उत्तराखंड की पहली महिला चीफ सेक्रेटरी अभी अभी अपॉइंट करी गई है। क्लियर, चलो, Recently, which of the following countries has confirmed the discovery of its first coltan, that is columbite tantalite deposit? ठीक है, कॉल्टन का जो पहला डिपॉजिट कौन सी कंट्री ने कंफर्म करा है कोलम्बाइट एंड टेंटालाइट का? केनिया, नाइजीरिया, सोमालिया या फिर यमन? यस, तो ये है आपका केनिया। केनिया ने अभी अभी कंफर्म करा है कि हमें डिस्कवरी हुई है पहला कॉल्टन का डिपॉजिट। ठीक है, कॉल्टन, कोलम्बाइट एंड टेंटालाइट ये आपका एक मिनरल है। क्लियर, याद रखना है आपने ये। चलो नेक्स्ट आ जाए भाई, अगला सवाल। According to the recently released electricity 2024 report by International Energy Agency IEA, ठीक है, coal fired generation is expected to meet how much percentage of India's electricity demand by 2026? कितने परसेंट इलेक्ट्रिसिटी डिमांड आपकी इंडिया की जो परसेंटेज वाइज एक्सपेक्ट की जा रही है, 74 परसेंट, 68 परसेंट, 44 परसेंट या 21 परसेंट? तो ये है आपकी 68 परसेंट। क्लियर है भाई, 68 परसेंट। क्लियर, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए भाई, घर go home and reunite. Clear, ये एक पोर्टल है, रिसेंटली न्यूज में था, ये किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा डेवलप करा गया है? National Commission for Women's, okay, National Commission for Human Rights, National Commission for Protection of Child Rights, okay, National Commission for Minorities, yes, किसके द्वारा अभी अभी आपका ये पोर्टल लॉन्च करा गया है, डेवलप करा गया है? तो National Commission for Protection of Child Rights, ठीक, ये आपको याद रखना है, that is NCPCR, okay, NCPCR। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए भाई, recently who amongst the following has been sworn in as the new chief minister of Jharkhand? अभी अभी हाल ही में झारखंड के नए चीफ मिनिस्टर कौन को किसने शपथ ली है? झारखंड के अर्जुन मुंडा, चंपाई सोरेन, आलमगीर आलम, सत्यानंद भोक्ता। तो it's Champai Soren, Champai Soren, clear, याद रखना है आपने, चंपाई सोरेन, ठीक है। चलिए अगला सवाल आ जाओ भाई। Recently, National Highways Authority of India NHAI has been signed MOU Memorandum of Understanding with which of the following organization to provide services to NHAI for site-specific geotechnical consultancy. Geotechnical consultancy के लिए NHAI ने किस कंपनी के साथ अभी अभी MOU साइन करा है, किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ? Council of Scientific and Industrial Research के साथ, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के साथ, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के साथ या नीति आयोग के साथ? तो yes, it's Geological Survey of India, that is GSI. GSI के साथ अभी NHAI ने MOU साइन करा है, किसके लिए? कि भाई ये आपकी site specific geotechnical consultancy provide करेंगे NHAI को। क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है भाई, who amongst the following has won the masters masters section of Tata Steel chess tournament 2024 जो आपका विजकांजी नीदरलैंड्स में हुआ है? विजकांजी नीदरलैंड्स में हुआ है। ऑप्शंस लियोन ल्यूक मेंडोंका, वेओ ये, गुकेश डी, अनीश गिरी। यस, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई व्यू ये, ओके, व्यू ये, क्लियर। तो आ, ये जो आपका मास्टर सेक्शन में टाटा स्टील चेस टूर्नामेंट 2024 का हुआ, तो मास्टर कौन थे ये? वो ये ये कहाँ के हैं? चाइना के हैं। आ, इन्होंने किसको हराया है? चैलेंजर चैंपियन कौन रहा है ये? लियोन ल्यूक मेंडोंका, ओके, ये इंडियन है, क्लियर है, ये आपको याद रखना है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, वे यी, वे ये, ओके। चलो नेक्स्ट आपसे क्या पूछा गया भाई, who amongst the following will be the fiftieth recipient of Bharat Ratna 2024? Bharat Ratna 2024 के फिफ्टींथ रिसेप्टेंट कौन है? मुरली मनोहर जोशी जी, लाल कृष्ण अडवाणी जी, अशोक सेन जी, कोपिला राधाकृष्णन जी। तो ये सभी को पता होगा भाई, लाल कृष्ण अडवाणी जी आपके फिफ्टियथ रिसेप्टेंट हैं भारत रत्न 2024 के। Clear. Recently who among the following from India has been selected as Torch bearer for the 2024 Paris Olympic Games, 2024 के पेरिस ओलंपिक्स गेम्स के लिए टॉर्च बियरर किसको अभी अभी सेलेक्ट करा गया है? मैरी कॉम को, विजेंद्र सिंह को, साक्षी मलिक को, अभिनव बिंद्रा जी को। यस, इट्स अभिनव बिंद्रा, ठीक है, ऑप्शन डी है आपका करेक्ट आंसर। हमारे शूटर अभिनव बिंद्रा जी को सेलेक्ट किया गया है as a torch bearer for Paris Olympics 2024, ठीक है भाई। चलिए, Recently, which of the following state governments in collaboration with All India Game Developers Forum AIGDF has announced launch of digital detox initiative? ठीक है भाई, कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने कोलेबरेट करा है आपका All India Game Developers Forum के साथ और अनाउंस करा है डिजिटल डिटॉक्स? ये एक इनिशिएटिव कौन सी स्टेट ने करा? तमिलनाडु, बिहार, तेलंगाना या Karnataka? Yes, digital detox initiative, it's Karnataka. Clear, याद रखना है आपने, ये कर्नाटका ने साइन करा है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है भाई यूपीआई के regarding, unified payment interface has been formally launched at which of the following world heritage sites? कौन सी वर्ल्ड हेरिटेज साइट के ऊपर अभी हमारे यूपीआई का लॉन्च करा गया है? Great Wall of China, Colosseum Italy, Eiffel Tower Paris, Machu Picchu Peru. Yes, कहां पे किया गया है ये आपका? तो ये आपका आईफिल टावर में अभी रिसेंटली हाल ही में लॉन्च करा गया है आपका यूपीआई, ठीक है। यूपीआई, यूपीआई जो है अभी काफी ग्लोबल जा रहा है, हम मैक्सिमम कंट्रीज में अभी अभी फ्रेंच में भी बात हुई है, फ्रांस में भी ये अभी लॉन्च हुआ है, ठीक है भाई, फ्रांस में, उसके बाद ग्रीस में, ठीक है। तो ये अभी हमारा जो यूपीआई है इंडिया का यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, तो वर्ल्ड वाइड ये जा रहा है, ठीक है। तो ये अडॉप्ट हो रहा है काफी कंट्रीज के द्वारा। चलिए, Recently, India has paid total how much amount to UN regular budget for 2024? UN United Nation को रेगुलर बजट 2024 में से कितना पे किया है इंडिया ने? That is 43.23 million US dollar, 32.89 million US dollar, 22.58 million US dollar, 91.29 million US dollar. Yes, कितना अभी यूएन रेगुलर बजट 2024 के लिए अमाउंट पे किया है? तो इट्स 32.89 मिलियन यूएस डॉलर। क्लियर, ये भी आपने याद रखना है भाई। चलिए आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Recently union minister, okay, union finance minister Nirmala Sitharaman ji has announced government's initiative to promote cervical cancer vaccination among girls aged between which of the following years?
कितने साल की गर्ल्स के लिए सर्वाइकल कैंसर के लिए जो वैक्सीनेशन है वो एक इनिशिएटिव लिया गया है कि हम उनको फ्री में प्रोवाइड करेंगे, ये जो इनका एक इंजेक्शन है वो इनकी वैक्सीनेशन फ्री में प्रोवाइड की जाएगी। तो क्या वो एज ग्रुप है? पाँच से दस साल, नौ से चौदह साल, बारह से पच्चीस साल या सोलह से फोर्टी नाइन ईयर्स। तो it's nine to fourteen years, ठीक है भाई। तो ये जो सर्वाइकल कैंसर है आपके, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, इसके रिस्क फैक्टर्स क्या होता है आपके पास? अर्ली मैरिज हो जाना, ठीक है, सेक्सुअली एक्टिव हो जाना यंग एज में आपका, और उसके बाद स्मोकिंग हो गया आपका, एच पी वी हो गया आपका, ठीक है, तो साफ सफाई नहीं रखना आपका, कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स लेना आप, ये सब क्या है आपका सर्वाइकल कैंसर के कुछ रिस्क फैक्टर्स हैं। क्लियर, ये आपको याद रखने हैं। चलिए जी next, recently Dras winter carnival 2024, ठीक है, जश्न फतेह अभी अभी कमेंस हुआ है कौन सी जगह पे? द्रास विंटर कार्निवल 2024 कारगिल लेह में, श्रीनगर जम्मू एंड कश्मीर में, गैंगटॉक सिक्किम में, लाहौल स्पीति हिमाचल प्रदेश में। तो ये सभी को द्रास आपको आइडिया लग गया होगा। तो ये आपका कारगिल लद्दाख में कमेंस हुआ है। इसका थीम क्या है? Celebrating life in second coldest inhabited place in the world. Clear, celebrating life in second coldest inhabited place in the world. Clear, याद रखना है आपने ये। चलिए आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Recently more than 200 Gentoo penguins have been found dead in Falkland Islands due to the spread of H5N1 avian influenza virus. Falkland Island is a part of which of the following territory? किसका ये पार्ट है? French overseas territory, British overseas territory, Portuguese overseas territory या फिर Dutch overseas territory. Falkland Island किसका पार्ट है ये आपसे पूछा गया है, जहां पे हाल ही में 200 पेंगुइन्स डेड पाए गए थे, किसकी वजह से? H five N one avian influenza virus virus के कारण। तो ये आपका ब्रिटिश ओवरसीज टेरिटरी है, ब्रिटिश ओवरसीज टेरिटरी, ये आपको याद रखना है भाई। चलिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया है क्या भाई, रिसेंटली 25 टी बोलर्ड पुल, ठीक है, BP tug has been delivered to the Indian Navy by the Shroff Shroff Shipyard Private Limited at Kochi. तो उसका नाम क्या था ये आपसे पूछा गया है, बाहुबली, दुर्गा, महाबली या फिर इंदिरा। यस, तो ये कौन सा, ये जो टग था आपका, ये क्या नाम था इसका भाई? इट्स महाबली, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। इंडिया की मैरीटाइम कैपेबिलिटीज को बढ़ाया गया, ये मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंडर बना है, under ministry of defence. Clear है भाई, ये 25 टन बुलेट पुल कैपेसिटी है इस टग की आपकी, बुलेट पुल टग जो ये आपका डिलीवर हुआ है इंडियन नेवी को, ये आपने याद रखना है, ठीक है भाई, क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ भाई। नेक्स्ट आपसे क्या पूछेगा, which of the following state government has introduce guidelines for the Ungalai Thedi Ungal Ooril come look for you in your village outreach outreach programme. Clear है? तो अभी नाम से ही आपको पता चल रहा होगा, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश या तेलंगाना, कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने ये इंट्रोड्यूस करी है guidelines come look for you in your village, तो इट्स तमिलनाडु। क्लियर, तमिलनाडु। चलो नेक्स्ट आपसे पूछा गया भाई, who among the following is the author of the new book Kashmir travel in the paradise of earth? कौन है इसके ऑथर? सोमदत्ता मंडल जी, रोमला भूटी जी, शिव्या नाथ जी, रोमेश रोमेश भट्टाचार्य जी। तो यस, इट्स रोमेश भट्टाचार्य जी। ये है वो book Kashmir travels in paradise on earth, Romesh Bhattacharya ji. Okay clear. चलो नेक्स्ट आ जाओ भाई, अगला सवाल, recently PM Shri Narendra Modi ji has inaugurated Bharat mobility global expo 2024 in which of the following cities? Global mobility expo 2024 की जो मोदी जी के द्वारा इनॉग्रेट किया गया है कौन सी सिटी में? बेंगलुरु, ग्रेटर नोएडा, न्यू दिल्ली या हैदराबाद, कहां पे किया गया ये? तो yes, it's New Delhi. New Delhi में मोदी जी के द्वारा ये इनॉग्रेट करा गया था। ठीक है भाई, चलो Recently, which of the following has won the best global music album award for their album This Moment at the 66th annual Grammy Awards 2024? Yes, Shakti, Davido, Burna Boy या सुसाना बाका। तो इट्स ऑप्शन ए शक्ति। ठीक है भाई, शक्ति है करेक्ट आंसर। कौन सी एल्बम थी? This moment. This moment album के लिए इनको मिला है अवार्ड। ठीक है भाई, Indian winner sixty six annual Grammy award 2024 global music album fusion band Shakti को मिला है बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम, और उनकी कौन सी एल्बम के लिए? दिस मोमेंट के लिए। क्लियर है, याद रखना। ये जो ग्रुप है फर्स्ट न्यू एल्बम है ये ओवर 45 इयर्स में, और ये जो एल्बम है ये बूस्ट करेगी एट न्यू कंपोजिशन को, कौन जो फीचर कर रहे हैं कौन कौन से आर्टिस्ट को, ये आपने याद रखना है। जॉन मैकलॉफिन जो गिटार और गिटार सिंथ हैं, जाकिर हुसैन जी tabla player, Shankar Mahadevan vocalist, V Selva Ganesh ji ये आपके परक्यूशनिस्ट हैं, गणेश राजागोपालन जी ये वायलिनिस्ट हैं। ये आपको सारा कुछ याद रखना है रिगार्डिंग बैंड शक्ति। क्लियर है भाई। Best global music performance Bela Fleck, Zakir Hussain, Edgar Meyer, Rakesh Chaurasia for their track Pashto. Okay, ये भी आपको याद रखना है। Best contemporary instrumental album Zakir Hussain, Bela Fleck, Edgar Meyer, Rajesh Chaurasia for as we speak. ठीक है, तो ये भी आपको सभी चीजें याद रखनी है। ठीक है भाई, चलिए आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The first BIMSTEC aquatics championship 2024 has been inaugurated in which of the following cities? BIMSTEC का पहला एक्वेटिक्स चैंपियनशिप 2024 का इनॉग्रेट कौन सी सिटी में किया गया? न्यू दिल्ली, काठमांडू, बैंकॉक या फिर ढाका? तो yes it's New Delhi. New Delhi में अभी भी पहला एडिशन बिमस्टेक एक्वेटिक्स चैंपियनशिप 2024 का इनॉग्रेट करा गया। क्लियर? चलिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया है भाई, who among the following has been conferred with life time achievement award by sports journalist federation of India? ठीक है, sport journalist federation of India and Delhi sports journalist association DSJA at the national sports club of India New Delhi, किसको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया? सचिन तेंदुलकर, पीटी उषा जी, अंजू बॉबी जॉर्ज, रोहन बोपन्ना। यस, किसको नवाजा गया लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए? तो पीटी उषा जी को। Clear, PT Usha. Recently, who among the following has been honored with the Outstanding Business Woman of the Year 2023 award by Indo American Chamber Commerce? ठीक है, इंडो अमेरिकन चैम्बर कॉमर्स के द्वारा अभी outstanding business women of the year 2023 का अवार्ड किसको दिया गया? फाल्गुनी नायर, वंदना लुथरा, सावित्री जिंदल या डॉक्टर बीना मोदी जी? यस, किसको दिया गया ये? तो इट्स बीना मोदी। ठीक है, डॉक्टर बीना मोदी जी को दिया outstanding business women of the year 2023। Clear? चलो आ जाओ भाई अगले सवाल पे। Which of the following organisation has successfully conducted flight trials of high speed expendable aerial target HEAT अभ्यास? हीट अभ्यास अभी अभी किसने कंडक्ट करवाया फ्लाइट ट्रायल्स, किस ऑर्गेनाइजेशन ने? हल ने, that is Hindustan Aeronautics Limited, DRDO ने defence research and development organisation, ISRO ने इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, या फिर बेल ने भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड ने। तो ये किसने कंडक्ट कराया था आपका? That is D DRDO, that is defence research and development organisation. Clear? इन्होंने अभी अभी सक्सेसफुली कंडक्ट किया फ्लाइट ट्रायल्स आपके हीट अभ्यास के, that is high speed expendable aerial target. Clear? चलो आ जाएं भाई नेक्स्ट सवाल पे। अगला सवाल आपसे पूछा गया है, पीएम नरेंद्र मोदी जी ने एक फाउंडेशन स्टोन ले डाउन कराया है मां कामाख्या दिव्या परियोजना, मां कामाख्या एक्सेस कॉरिडोर का। तो कौन सी सिटी में ये आपका इन्होंने फाउंडेशन स्टोन ले डाउन करा है? मां कामाख्या दिव्या परियोजना, दैट इज मां कामाख्या एक्सेस कॉरिडोर, तेजपुर, तिनसुकिया, कोहिमा या फिर गुवाहाटी? तो इट्स यस इट्स गुवाहाटी। कहाँ पे? गुवाहाटी में अभी अभी इन्होंने कामाख्या दिव्या परियोजना मां कामाख्या एक्सेस कॉरिडोर का फाउंडेशन स्टोन ले डाउन करा है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट सवाल, It was informed that a woman robot astronaut will fly into space ahead of ISRO's first human manned uh, space flight Gaganyaan. ठीक है, गगनयान मिशन में। What is the name of this woman robot astronaut? ये इन्फॉर्म करा गया था कि भाई साहब जो हमारा गगनयान मिशन है, जो first human manned space flight है हमारी, तो उसमें एक महिला रोबोट को भी हम लोग क्या भेजेंगे। तो उस महिला रोबोट का नाम क्या है? वायुमित्रा, अनसुन्या, सावित्री या सोफिया? यस, तो ये आप सभी को पता होगा भाई, वायुमित्रा। ठीक है, वायुमित्रा, क्लियर, याद रखना है आपने ये गगनयान, ये है आपका वायुमित्रा। ठीक है, तो ये है आपका वायुमित्रा, ये वुमेन आपकी रोबोट है जिसको साथ में भेजा जाएगा। इंडिया का पहला मैंड स्पेस मिशन होगा आपका गगनयान। ठीक है, तीन एस्ट्रोनॉट्स जो हैं वो आपकी 400 किलोमीटर दूर की ऑर्बिट में जाएंगे तीन दिनों के लिए। कितने दिनों के लिए? तीन दिनों के लिए, ये आपको याद रखना है। क्लियर? चलो नेक्स्ट सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा भाई। Union Minister of Home Affairs MHA has introduced new medal केंद्रीय गृह मंत्री दक्षता पदक। It has been introduced after merging how many existing medals? कितने मेडल्स को मर्ज करके ये एक नया मेडल अभी अभी इंट्रोड्यूस किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा। मेडल है आपका केंद्रीय गृह मंत्री दक्षता पदक। कितने मेडल्स को मर्ज किया गया है? तो ये हैं आपके दो मेडल्स। कितने? नहीं, चार मेडल्स भाई, दो नहीं, चार मेडल्स को मर्ज करके बनाया गया है। Union Ministers Special Operation Medal एक, Union Home Ministers Medal for Excellence in Investigation, असाधारण आसूचना कुशलता पदक, Union Home Ministers Award for Meritorious Service in Forensic Sciences. ये चार मेडल्स को मर्ज करके केंद्रीय गृह मंत्री दक्षता पदक का अभी अभी एक इंट्रोडक्शन किया गया है न्यू मेडल का। तो ये चार आपके मेडल्स को मर्ज करके बनाया गया है। कितने? चार। क्लियर? चलो next question, Union Minister Dharmendra Pradhan ji has inaugurated the Ullas Mela 2024 in which of the following cities? Dharmendra Pradhan ji ने अभी इनोग्रेट करा है उल्लास मेला 2024 का। तो ये कहां पे किया? मुंबई, जयपुर, लखनऊ या न्यू दिल्ली? महेंद्र धर्मेंद्र प्रधान जी के द्वारा ये इनोग्रेट करा गया था, तो ये न्यू दिल्ली में किया गया था। कहां पे? न्यू दिल्ली। क्लियर? चलिए जी अगला सवाल देखिए। Recently, Chief of Defence Staff, that is CDS, General Anil Chauhan has inaugurated Defence Literature Festival 2024, ठीक है, Kalam and Kavach, uh, in which of the following cities? Anil Chauhan ji जो हमारे CDS हैं, that is Chief of Defence Staff, ठीक है, इन्होंने इनोग्रेट करा है डिफेंस लिटरेचर फेस्टिवल 2024 कलम एंड कवच। तो ये कौन सी सिटी में इनोग्रेट करा गया? पुणे, चेन्नई, कोची या फिर विशाखापट्टनम। तो करेक्ट आंसर है आपका पुणे। ये पुणे में किया गया है आपका इनोग्रेट। क्लियर? क्या? आ, कलम एंड कवच, जिसका थीम है confluence of ancient wisdom for modern security. ठीक है, एंशिएंट विजडम को मॉडर्न सिक्योरिटी के लिए कन्फ्लुएंस करना। क्लियर? चलिए जी आ जाइए नेक्स्ट सवाल पे। PM Narendra Modi will address the world government summit 2024। World government summit 2024 की आ, अभी अभी एड्रेस करेंगे as a guest of honour. It will be held in which of the following city? कौन सी सिटी में क्या होगी ये हेल्ड? न्यूयॉर्क, लंदन, दुबई या फिर पेरिस? तो आप सभी को पता है ये वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2024 दुबई। क्लियर? दुबई। चलिए जी आ जाएं नेक्स्ट सवाल पे। Union minister G Kishan Reddy has laid down foundation stone for India's first national museum of epigraphy at the Salar Jung museum in which of the following cities? कौन सी सिटी में आपकी पहली नेशनल म्यूजियम एपिग्राफी के लिए फाउंडेशन स्टोन ले डाउन करा गया है? कहाँ पे? सलार जंग म्यूजियम में। तो ये कहाँ पे है? मुंबई में है, न्यू दिल्ली में है, हैदराबाद में है या फिर चेन्नई में है? तो ये आपको हैदराबाद में देखने को मिलेगा, हैदराबाद। ठीक है, चलिए। Recently, Union Minister Ajay Bhatt laid down uh, led the Indian delegation at, at the second World Defense Show. World Defense Show 2024. It was held in which of the following uh, cities? ठीक है भाई, बताओ। यूनियन मिनिस्टर अजय भट्ट जी ने इंडियन डेलीगेशन को लेके गए थे यहाँ पे सेकंड वर्ल्ड डिफेंस शो में 2024 का। तो ये कहाँ हुआ था? टोक्यो जापान में, रियाद सऊदी अरब में, बर्लिन जर्मनी, रोम इटली। कहाँ हुआ था ये? तो ये आपका कंडक्ट हुआ रियाद सऊदी अरबिया में। ठीक है भाई, इक्विप्ड फॉर टुमारो ये रही थी आपकी वर्ल्ड डिफेंस शो की theme, equipped for tomorrow. Clear? चलिए आ जाए भाई अगले सवाल पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, recently state cabinet of which of the following state government has approved the creation of two more districts Keyi Panyor and Bichom. Okay, Keyi Panyor and Bichom ये दो डिस्ट्रिक्ट्स आपकी नई क्रिएट की जाएंगी। कौन सी डिस्ट्रिक्ट ने अप्रूव करा है? ये आपकी अरुणाचल प्रदेश। ठीक है भाई, अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, ये आपका 5 फरवरी 2024 को ही क्रिएशन हुई है कई पन्यार डिस्ट्रिक्ट, जिसको बाइफर्केट किया गया है लोअर सुबनसिरी डिस्ट्रिक्ट से। इसका डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर आपका याचुली सर्कल टैर गैपेन सम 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 साथ एरिया का है। क्लियर है? उसके बाद क्रिएशन है आपकी बिछोम डिस्ट्रिक्ट, जो आपकी कर्व आउट कर रही है ईस्ट कमांग और वेस्ट कमांग डिस्ट्रिक्ट में से। क्लियर है? ये भी आपको याद रखना है। तो कैबिनेट ऑफ अरुणाचल प्रदेश ने अमेंड करी है बिल 2024 की, जिसमें आपकी land settlement and records act दो हज़ार दो को दो हज़ार को भी अमेंड करा गया है। अरुणाचल प्रदेश में ये दो डिस्ट्रिक्ट्स को ऐड ऑन किया गया है भाई। क्लियर? चलो आ जाए अगले सवाल पे भाई। Who among the following has won 2023 wildlife photographer of the year people's choice award? Bose, ये अभी तस्वीर दिखाऊँगा, बड़ी प्यारी फोटो है यार ये। Given by the Natural History Museum London for his picture of a sleeping polar bear titled Ice Bed. Yes, किसको मिला? नीमा सरीखाना जी को, तहाजी फिंगस्टन जी को, डैनियल डेकॉन्जी जी को, मार्क बियोर्ड को। यस, किसको मिला था ये? तो ये आपका अवार्ड दिया गया था भाई नीमा सिखा, नीमा सिरिखानी जी को। ठीक है, तो ये इन्होंने फोटो लिया था, इसके लिए इनको मिला था wildlife photographer of the people's choice award. ठीक है भाई, कौन देता है ये? नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम लंदन का उस वो देते हैं, तो इस पिक्चर के लिए मिला था। तो इसको टाइटल किया गया था आइस बेड। ठीक है, आइस बेड। क्लियर? चलिए आ जाए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपसे क्या पूछा गया है? Recently, Indian tourists have been allowed to visit Iran for maximum how many days without visa? अभी अभी रिसेंटली अलाउ किया गया है इंडियन विजिटर्स को कि आप ईरान विजिट कर सकते हैं कितने दिनों के लिए विदाउट वीजा, वीजा के बगैर आप जा सकते हैं, 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन या 25 दिन। तो यस, इट्स फॉर 15 डेज। आप ईरान जाके घूम के आ सकते हैं बिना किसी दिक्कत के, विदाउट वीजा के। कितने दिन तक? 15 दिन तक। क्लियर है? चलो अगला सवाल भाई आपसे क्या पूछा गया है? Recently doctor colonel V K Gupta has become the first patient to be declared cancer free after treatment through indigenously developed chimeric antigen receptor T cell, that is CAR T cell therapy. What is the name of this therapy? Next CAR 19, Tecartus, Yescarta या एपेगामा? Yes, CAR T cell therapy. तो इसका नाम क्या है इस थेरेपी का? तो इस नेक्स्ट कार 19, नेक्स्ट कार 19 ये आपने याद रखना है, कार टी सेल। तो ये पहले पेशेंट कौन हुए हैं आपके? डॉक्टर कर्नल वी के गुप्ता जी। ठीक, क्लियर? चलिए आ जाए भाई अगले सवाल पे। Which of the following state has approved the proposal to declare corridor area between Tadoba Andhari tiger reserve and Kawal tiger reserve as a conservation reserve? कौन सी स्टेट का ने ये डिक्लेयर करा है? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, तेलंगाना या आंध्र प्रदेश? यस, तो इट्स तेलंगाना। क्लियर? किसने? तेलंगाना ने ये अभी अभी डिक्लेयर करा है भाई। चलो, recently union cabinet chaired by PM Narendra Modi has approved Pradhan Mantri Matsya Kisan Samriddhi Sah Yojana PMKSSY. What is the total outlay under the scheme? तो इस स्कीम के अंडर कितना टोटल आपका बजट है? यस, दस हजार करोड़, बीस हजार करोड़, छह हजार करोड़ या तीन हजार करोड़? तो इट्स Six thousand crore for four years. कितने सालों के लिए? फोर ईयर्स। ये आपको याद रखना है। ये आपका रहेगा दो हजार तेईस चौबीस से लेके, ओके, तेईस चौबीस से लेके छब्बीस सत्ताईस तक। Clear? That is Pradhan Mantri Matsya Kisan Samriddhi Sah Yojana. Clear? Option C हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर भाई। क्लियर है? याद रहेगा। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, कैबिनेट ने अप्रूव किया है इसको अभी अभी। आ, कितनी इन्वेस्टमेंट रहेगी इसमें? 6000 करोड़ की। कितने साल के लिए? नेक्स्ट चार सालों के लिए, आ, सभी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के लिए। इसमें क्रिएशन क्या होगी? नेशनल फिशरीज डिजिटल प्लेटफॉर्म जो प्रोवाइड करेगा आपका 40 लाख छोटे माइक्रो स्मॉल माइक्रो इंटरप्राइजेस और बेस्ड आइडेंटिटीज, ठीक है, जो सपोर्ट करेगा आपका सिक्स पॉइंट लाख माइक्रो इंटरप्राइजेस को और 5500 फिशरीज कोऑपरेटिव्स को ये प्रोवाइड करेगा एक्सेस इंस्टीट्यूशनल किसका क्रेडिट का, उधार देंगे, पैसा वैसा दिया जाएगा। तो 6000 करोड़ की इसमें आउटले स्कीम इस स्कीम के अंडर हुआ है भाई। क्लियर? चलिए, India and which of the following countries have signed an agreement on cooperation in construction of additional nuclear reactor in Kudankulam nuclear power project site Tamil Nadu. ये आप सभी को पता है किसके साथ हमने साइन करा है, तो इट्स रशिया, ठीक है। रशिया के साथ हमने कितने करे थे? दस साइन करे थे एमओयू। तो ये मैंने आपका जो Current Affairs का सेशन था उसमें भी ये क्वेश्चन हमने किया था, तो इट्स रशिया। क्लियर है भाई? रशिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा भाई, आपसे क्या पूछा गया है? Recently which of the following companies has launched the Advantage India, advantage ये स्पेलिंग आपने याद रखना है, देख लो, initiative to equip two million Indians with AI skills by 2024, Microsoft, Google, Meta या आईबीएम। तो अभी इन्होंने क्या बोला है कि एक इनिशिएटिव शुरू किया गया है एडवांटेज इनिशिएटिव, जिस इनिशिएटिव के अंदर दो मिलियन लोगों को आ, क्या किया जाएगा, स्किल अप किया जाएगा एआई के साथ 2025 तक। तो ये किस कंपनी ने लॉन्च करा है? तो इट्स माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है भाई, माइक्रोसॉफ्ट ने ये लॉन्च करा है एडवांटेज इंडिया, माइक्रोसॉफ्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, recently which of the following countries Kinling station has commenced operation in Antarctica. Kinling station आपका कमेंस हुआ है एंटार्क्टिका में, अभी ऑपरेशनलाइज हुआ है, कौन सी कंट्री का है ये आपका station? China, Japan, South Korea या न्यूजीलैंड? तो ये आपका है किसका? चाइना का। चाइना का है किनलिंग स्टेशन जो अभी अभी ऑपरेशनलाइज हुआ है कहां? अंटार्कटिका में। क्लियर? चल चलिए भाई, recently the seventh edition of Indian Ocean Conference 2024 ये कौन सी सिटी में अभी अभी कंडक्ट हुई थी भाई? कोलंबो श्रीलंका में, पर्थ ऑस्ट्रेलिया में, Dhaka Bangladesh, New Delhi India में। कहां पे हुआ है आपका seventh edition of Indian Ocean Conference 2024? तो ये आपका पर्थ ऑस्ट्रेलिया में देखने को आपको मिला था। इसकी जो थीम है towards a stable and sustainable Indian Ocean. Clear, towards a stable and sustainable Indian Ocean theme थी आपकी सातवें एडिशन किसकी, इंडियन ओशियन कॉन्फ्रेंस 2024 की, जो आपका हेल्ड हुआ है इस बार कहां, पर्थ ऑस्ट्रेलिया में। क्लियर है, ये भी आपने याद रखना है भाई। चलो नेक्स्ट आपसे क्या पूछा गया, what is the name of mascot of the fourth Khelo India University 2023? Fourth Khelo India University 2023 का मैस्कट क्या है, ये आपसे पूछा है। शीने शाह, उज्ज्वला, अष्टलक्ष्मी या फिर बोरबुकम। यस, तो ये आपका है अष्टलक्ष्मी, अष्टलक्ष्मी। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए भाई, recently who amongst the following has become the first Indian fast bowler to be ranked number 1 in the ICC test bowler ranking? ठीक है, आईसीसी टेस्ट बॉलर रैंकिंग में कौन सा हमारा नंबर 1 बॉलर था? मोहम्मद शामी, मोहम्मद सिराज, जसप्रीत बुमराह या मुकेश कुमार? तो इट्स जसप्रीत बुमराह। ठीक है, जसप्रीत बुमराह। क्लियर है। आईसीसी रैंकिंग अगर मैं आपको ब-, बताऊं टेस्ट बॉलिंग की, नंबर 1 पे हैं जसप्रीत बुमराह 881 से, का-, कागिसो रबाडा ये आपके हैं सेकंड नंबर पे 851 से, आर अश्विन थर्ड नंबर पे, अ, 841 पे, पैट कमिंस 828 फोर्थ नंबर, जोश हैजलवुड आपके 818 से, अ, प्रभात जयसूर्या 783, जेम्स एंडरसन आपके हैं 780, अ, एट्थ नंबर पे है Nathan Lyon that is 746। तो ये सारी लिस्ट आपको पीपीटी में प्रोवाइड हो जाएगी, तो वहां से आप देख सकते हैं। आपको पता है स्पोर्ट्स अवार्ड्स प्लस आपके अवार्ड्स एंड ऑनर्स पे ज्यादा फोकस रहता है आपके एग्जामिनर, तो इन चीजों पे आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है, रिवाइज कर लीजिएगा। अवार्ड्स एंड ऑनर्स पे मैंने एक फुल फ्लेज्ड 50 MCQs का लेक्चर दिया है, वो भी एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। Clear. It was informed that 5% will be conferred, uh, the Bharat Ratna 2024, the highest number of Bharat Ratna awarded in a single year. यह इस साल 2024 में सबसे हाईएस्ट भारत रत्न दिए जाएंगे। आज से पहले इतने अवार्ड्स कभी नहीं दिए गए। हाँ, 4 दिए गए थे, ठीक है, 4 दिए गए थे। अभी यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया। Earlier in which of the following years 4 person were awarded the Bharat Ratna which was the highest before 2024। 2024 का तो हाईएस्ट हो गया, 5 दिए गए हैं। 2024 से पहले ये पूछ रहे हैं कि कब दिए गए थे 4 लोगों को आपके भारत रत्न अवार्ड, तो ये आपका था 1999 में। क्लियर, 1999 में। चलिए थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं इस बारे में। रिसेंटली पीएम नरेंद्र मोदी जी ने अनाउंस करा है आपके former prime minister PV Narasimha Rao ji, Chaudhary Charan Singh ji, उनके साथ साथ agriculture scientist M S Swaminathan ji को कन्फर्म किया जाएगा भारत रत्न 2000।
चौबीस के लिए। उससे पहले तीन का तो अभी अभी नाम घोषित किया गया, उससे पहले दो का नाम दिया गया था। बिहार के former chief minister Karpoori Thakur ji plus deputy prime minister Lal Krishna Advani ji. तो 2024 के अभी कितने हो गए भाई? पाँच आदमी हो गए जिनको क्या मिलेगा? भारत रत्न। इससे पहले हम लोगों ने ठीक है, इस साल तो हमारे पाँच रिसिपेंट हैं, बट फोर अवार्डेड थे दो नाइनटीन नाइनटी नाइन में। नाइनटीन नाइनटी नाइन में आपके चार को दिया गया था क्या भाई? भारत रत्न अवार्ड। ठीक है, इससे हाईएस्ट पहले 1999 का था, जिनको मिला था कितने? चार लोगों को मिला था अवार्ड। वो कौन कौन के थे? जयप्रकाश नारायण जी, रविशंकर जी, अमर्त्य सेन जी, गोपीनाथ बरदोली जी। ये आपने याद रखना है। तो इस साल के पाँच है आपके कर्पूरी ठाकुर, लाल कृष्ण आडवाणी, उसके बाद पीवी नरसिम्हा राव जी, चौधरी चरण सिंह जी और then M S Swaminathan जी। ठीक है, 1999 में आपके चार लोगों को मिला एंड 2024 में पहली बार ऐसा इतिहास बना है कि पाँच लोगों को आप भारत रत्न मिल रहा है। ये 2024 सबसे हाईएस्ट है। ठीक है, इससे ज्यादा भारत रत्न किसी भी साल में नहीं मिले हैं, तो ये 2024 हाईएस्ट वन है आपका। क्लियर? चलिए अब चलते हैं। आ, तो भाई ये, हाँ, ये हमारा था आज का लास्ट सवाल। तो भाई February के बेस्ट MCQs जो बन सकते थे वो सभी मैंने आपके लिए लाए हैं ये। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो सेशन की पीपीटी आपको हमारे Telegram चैनल पे मिल जाएगी। अगर जनवरी का compilation नहीं देखा है तो वो भी जाके एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। जनवरी की compilation हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ये फेब की थी तो फेब का भी आज आप तक पहुंचा दी है वीडियो। वैसे ही अब current affairs के 100 प्लस MCQs में आपके लिए ले आऊंगा मंथली बेसिस पे, ताकि आपको current affairs में कोई दिक्कत ना आए। ये 100 MCQs आप लोग मंथली बेसिस पे आप कर लोगे पूरे साल में, तो आप ये समझ लो कि 2024 के एंड तक आपके पास 1500 प्लस MCQs आप ऑलरेडी कर चुके होंगे, आपके पास नोट्स होंगे, तो बाकी आपको current affairs करने की जरूरत नहीं है। क्या होता है, बच्चों को लास्ट में दिक्कत आती है, ये मैगजीन उठा लेते हैं, वो मैगजीन उठा लेते हैं, तो वो दिक्कत आपको नहीं आने दूंगा। तो पीपीटी आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगी। पीपीटी में आपको एक्स्ट्रा एड ऑन स्निपेट्स और एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दूंगा। वो वन लाइनर भी साथ में प्रोवाइड कर देता हूं मैं, आपको सबको पता ही है, तो वो भी डाउनलोड करके रिवीजन पर्पस के लिए अपने पास रख लीजिएगा। ठीक है, Telegram पीपीटी Telegram चैनल से मिलेगी, Telegram चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी आप various social media handle join कर सकते हैं। तो ये हमारा ईमेल आईडी है, आपको कोई भी डाउट हो तो आप डायरेक्टली इस ईमेल आईडी पे हमें भेज सकते हैं भाई। ठीक है, तो बाकी अगर चैनल पे नए हो तो भाई सब्सक्राइब कर दीजिएगा, प्लस बेल आइकॉन भी दबा दीजिएगा ताकि हमारी कोई भी वीडियो आए तो आप तक वो पहुंच जाए। ठीक है भाई, तो वीडियो को लाइक कर देना अगर पसंद आई हो, ना पस, पसंद आई हो तो डिसलाइक करके कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा कि हम लोग क्या इंप्रूवमेंट करें ताकि हमारी वीडियो आप तक थोड़ी सी बेहतर होके आप तक पहुंचे। ठीक है भाई, तो बाकी फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा कि आपको वीडियोस कैसी लग रही है हमारी, ताकि हम लोग और वीडियोस में बेहतर करके आप तक पहुंचा सकें। ठीक है, तब तक आप पढ़ते रहें, खुश रहें। God bless you, keep learning, keep sharing.